एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण समाचार हमको प्राप्त हुए कि भिलवाडा पुलीस लाइन आर्मरी से काफी पुराने हतियार खुर्द बुर्द हो गए हैं समाचार के माद्यम से मुझे मिले हैं इसके बारे में जो आप फर्मा रहे हैं कि हमारे बनेड़ा परिवार के लगभग ग्यारा से चौदा हतियार जमा थे वो भी खुर्द बु और इन हत्यारों में जो सबसे कीमती हत्यार थे वो 1820 में करनल जेम्स टॉड जिन्होंने राजपुताना के उपर अपना इतिहास लिखा है उन्होंने वो दो पिस्तॉलें जो गी अमुल्य पिस्तॉलें थी हमारे पूरवज राजा भीम सिंजी द्वित्य को उन्होंने गिफ दुख हुआ है कि वो दो पिस्तॉलें और अन्य हमारे द्वारा जमा कराया हुए बंदूकें वो खुर्द-बुर्द हो गई है इन बंदूकें पिस्तॉल के अलावा जो बंदूकें हैं ये इन बंदूकों में जो बैरल थे उसके उपर सोने वं चांदी की नकाशी की गई थी उसके साथ साथ में जो बंदूकों के जो नीचे का भाग होता है जिसको अपन पकड़ते हैं लकडी के बने होते हैं वो हत्ते उनके उपर लगभग हाथी के दाथ की नकाशी की गई थी और ये जो हत्यार हैं ये अठारा सो पचास अठारा सो पच्पन अठारा सो सत्तर के काल के अंदर भी हमारे राजाओं दौरा इस्तमाल किये गए थे इन हत्यारों की कीमत देखिए एक तो होती है एंटीक वेल्यू एक होती है हिस्टोरिकल वेल्यू और एक होती है परिवार की इमोशनल वेल्यू इन तीनों की अगर वेल्यू लगाई जाए तो ये अमुल्य है लेकिन अब क्योंकि एंटीक वेल्यू की अगर आप बात कर रहे हैं तो जो पिस्टोले हैं करनल जेम्स टॉर द्वारा दी गई उनकी लगबग अगर अंतराश्टिय बजार में जो मुल्य है हो सकता है अनु अगी जा सकती है झार अंतराश्टोले है में क्योंकि जा सकता है